हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का Dayal Study पे हार्दिक स्वागत है। और आज का अपना टॉपिक है फोटोसिंथेटिक, जिसे हिंदी में प्रकाश संश्लेषण बोला जाता है। प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, कहाँ होता है, क्यों होता है, ये सब आप जानेंगे। हालांकि यह इन्वायरमेंट का चैप्टर है जिसे पर्यावरण बोला जाता है। इन्वायरमेंटल साइंस का ये पोर्शन है और इसके बारे में हम आपको आज बहुत ही अच्छे तरीके से बताएंगे। और मुझे पूरा उम्मीद है कि आज आप जान जाएंगे कि पेड़ पौधे कैसे जिंदा हैं और कैसे डे बाय डे छोटा पौधा बड़ा होता जा रहा है। ये सब प्रकाश संश्लेषण की ही then है। और पौधे प्रकाश संश्लेषण कैसे करते हैं ये सब आप जानेंगे। और प्रकाश संश्लेषण होने से आदमी के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है, यानी आम लोगों के ऊपर, आदमी समझ ले या कुछ और समझ ले, जो ऑक्सीजन रिसीव करता है यानी ग्रहण करता है, उसके बारे में भी आप जानेंगे क्या होता है। ये सब प्रकाश संश्लेषण से जुड़ी हुई हैं। और मुझे पूरा उम्मीद है कि मैं ऐसा बेहतरीन ढंग से बताऊंगा कि आपको पूरा समझ में आ जाएगा। पूरा समझ में क्यों आ जाएगा? क्योंकि इस टॉपिक को हमने काफ़ी गहन अध्ययन करके आपको बता रहे हैं, यानी काफ़ी गहराई में जा करके हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहला काम आप समझ लें, प्रकाश संश्लेषण होता क्या है। हम यहाँ लिख भी दिए हैं, आपको दिख रहा होगा, मुझे आशा है आपको पूरा दिख रहा होगा। प्रकाश संश्लेषण या इंग्लिश में इसका नाम है photosynthesis, यानी फोटोसिंथेटिक क्या होता है और प्रकाश संश्लेषण हिंदी में बोलते हैं वो क्या होता है। देखिए, आप सब लोग जानते होंगे कि <clears throat> पौधे सूर्य से आने वाली किरणों को ग्रहण करते हैं, यानी जो सन से जो लाइट आ रही है उन वह लाइट जब पौधों पे पड़ती है तो पौधे उस लाइट का यूज करके और जो बाहर वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड है उसको रिसीव करके पत्तों के माध्यम से, और जो पेड़ का जड़ है जहाँ पे कुछ अमाउंट में उसे पानी मिल जाता है वहाँ से पानी रिसीव करता है। तो पानी और कार्बन डाइऑक्साइड जब प्रकाश की उपस्थिति में या क्लोरोफिल समझिए, प्रकाश या क्लो क्लोरोफिल की उपस्थिति में रिएक्शन होता है पानी और कार्बन डाइऑक्साइड का, तो कार्बोहाइड्रेट बनता है, कार्बोहाइड्रेट बनता है। और कार्बोहाइड्रेट बनने के बाद उससे पानी और आपका गैस दोनों बाहर निकलता है। और पानी और गैस पौधों से जब बाहर निकलेगा क्रिया करने के बाद, और जो कार्बोहाइड्रेट बनता है वो पौधों के ग्रोथ के लिए आवश्यक है। तो इसी क्रिया को हम प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेटिक बोलते हैं। यह कैसे होता है आप समझ लें, कुछ ही समय में समझ जाएंगे। और मुझे पूरा उम्मीद है कि जब हम क्लास ख़त्म करेंगे तो आपके अंदर कुछ अलग टाइप का नॉलेज होगा एनवायरनमेंट के बारे में। पहला बात आप यह समझ लें कि एनवायरनमेंट क्या है, यानी पर्यावरण क्या है। जैसे हम यहाँ खड़े होकर के वीडियो बना रहे हैं और हमारे आसपास जो हवा है या कुछ चीज़ें हैं, बल्ब है, ट्यूबलाइट है या कुछ भी समझिए, जो हमारे चारों ओर घिरे हुए जो पदार्थ हैं, ये सब पर्यावरण है। तो पर्यावरण यही है, बाकी कुछ नहीं है। चलिए देख लेते हैं प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण होता क्या है, जैसे समझिए, हम आपको डेफिनेशन क्या बताए थे प्रकाश संश्लेषण का। यदि आपको डेफिनेशन पूछे, देखिए अच्छी बात यह है कि जो किसी न किसी एग्जाम का तैयारी कर रहा है उसे भी जानना बहुत ज़रूरी है कि प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, और जो तैयारी नहीं कर रहा है, आम आदमी है, उसे भी जानना बहुत ज़रूरी है। उसे किस हिसाब से जानना ज़रूरी है जो तैयारी नहीं कर रहा है, आप समझ लें। जैसे कोई आम आदमी आपसे पूछ दे कि पौधे जीवित कैसे रहते हैं या पौधे डे बाय डे यानी दिन प्रतिदिन बड़े क्यों होते जा रहे हैं या उनका साइज हैवी क्यों होता जा रहा है, तो ये सब प्रकाश संश्लेषण की देन है। तो समझ जाए कैसे होगा ये, तो हम समझ जाते हैं। थोड़ा फ्लो डायग्राम के थ्रू आपको बताएंगे प्रकाश संश्लेषण, लेकिन इससे पहले आप इसका डेफिनेशन समझ जाए। डेफिनेशन क्या है, क्योंकि ये भी एग्जाम में आता है। आप लिखेंगे पौधे, पौधे या इसको प्लांट भी आप कह सकते हैं, पौधे जल, पौधे जल, प्रकाश या जिसको लाइट बोला जाता है, प्रकाश, क्लोरोफिल, क्लोरोफिल और CO2 जिसे कार्बन डाइऑक्साइड बोला जाता है, CO2 की उपस्थिति में यानी प्रेजेंस में, की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं, कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं और ऑक्सीजन और पानी जिसे H2O बोला जाता है, ऑक्सीजन और पानी का भी निर्माण करते हैं, का भी निर्माण करते हैं। इसी प्रक्रिया को, इसी प्रक्रिया को, को फोटो, photosynthesis, इसी प्रक्रिया को photosynthesis कहा जाता है। इसी प्रक्रिया को फोटोसिंथेटिक कहा जाता है। देखिए डेफिनेशन है, दो चार लाइन का है और ये डेफिनेशन बहुत ही काम का है। इसको यदि आप समझ गए तो पूरा फोटोसिंथेटिक या जिसको प्रकाश संश्लेषण बोलते हैं वो आप समझ जाएंगे। यहाँ पे लिखा क्या गया है, पौधे या प्लांट जल, प्रकाश, क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं और कार्बोहाइड्रेट का निर्माण के साथ साथ पानी और ऑक्सीजन भी रिलीज करते हैं या बताइए निकालते हैं या समझिए। तो इस क्रिया को हम फोटोसिंथेटिक या प्रकाश संश्लेषण करते हैं। और इसमें एक रिएक्शन आप समझ लें कि इसमें रिएक्शन क्या होता है। रिएक्शन कई बार एग्जाम में पूछ दिया गया है, इसमें क्या रिएक्शन होता है। तो जैसे हम आपको बोलें कि जल, तो यहाँ पे हम जल, प्रकाश, क्लोरोफिल और कार्बन डाइऑक्साइड। तो देखिए यहाँ पे जल, कार्बन डाइऑक्साइड का भी लिया जाता है। तो C O two plus H two O यानी जल की जब हम क्रिया कराएंगे किसके उपस्थिति में, प्रकाश के उपस्थिति में। और समझिए प्रकाश नहीं होगा तो प्रकाश संश्लेषण नहीं हो पाएगा। आपसे यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाएगा कि प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन-कौन सी चीज़ें आवश्यक है। तो देखिए आपका पानी होना चाहिए, प्रकाश होनी चाहिए यानी जो सन से लाइट आ रही है वो, और प्रकाश के साथ साथ आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड भी होना चाहिए। कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से मिलेगा ये आपको जानना है। तो कल कारखानों से जो धुआं निकलता है वो कार्बन डाइऑक्साइड है, और जो मोटर वाहनों से निकलता है यानी समझिए डीजल पेट्रोल से जो गाड़ियाँ चल रही हैं, यानी आप मोटरसाइकिल समझ लें, कार समझ लें, ट्रक समझ लें, उनसे जो धुआं निकल रहा है वो कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, वो दरअसल कार्बन मोनोऑक्साइड है। और जो आप सिगरेट पीते हैं, आपने या समझिए कोई भी पीता है, जो सिगरेट पीता है उसमें भी कार्बन मोनोऑक्साइड गैस होती है। तो प्रकाश या क्लोरोफिल की उपस्थिति में, क्लोरोफिल, क्लोरोफिल की उपस्थिति में प्रकाश या क्लोरोफिल, क्लोरोफिल की उपस्थिति में जब कार्बन डाइऑक्साइड और पानी का रिएक्शन कराया जाएगा तो यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। देखिए कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, ये आपको थोड़ा बताते हैं हम। C six H twelve O six plus six O two plus six H two O. देखिए यह बनने के बाद ये आपका बनता है और इसी को हम क्या बोलते हैं, कार्बोहाइड्रेट। और कार्बोहाइड्रेट हम तो बोलते हैं, लेकिन आम जनभाषा में इसे एक्चुअल में बोला जाए तो इसको ग्लूकोज बोला जाता है। क्या बोला जाता है, ग्लूकोज।
इसको बोला जाता है ग्लूकोज। बताएंगे आपको, देखिए इसको बैलेंस कर देते हैं थोड़ा सा इक्वेशन। यहाँ पे छः एटम कार्बन डाइऑक्साइड के छः एटम रहेंगे और जो पानी के है वो बारह एटम रहेंगे। और जब इससे आप क्रिया कराएंगे तो आपका यह इक्वेशन बनेगा। और तो देख लेते हैं बैलेंस है या नहीं, कुछ और आएगा तो कुछ और लगाएंगे। देखिए सी सिक्स यानी कार्बन के छः परमाणु, देखिए कार्बन के यहाँ पे छः हैं और छः दूना बारह ये हो जाएंगे ऑक्सीजन के, और बारह बारह चौबीस। तो देखिए यहाँ पे बारह एच टू हम लिए हैं तो सिक्स एच टू ओ तो सीधा सीधा निकल जा रहा है, यानी सिक्स एच टू ओ कहीं ना कहीं बचा होगा। तो सिक्स एच टू ओ में यहाँ पे देखिए हाँ छः छः दूना बारह हाइड्रोजन हो जाएगा। तो देखिए बारह हाइड्रोजन यहाँ पे है और यहाँ पे छः ऑक्सीजन यानी बारह ऑक्सीजन यहाँ है और छः ऑक्सीजन यहाँ पे है। तो यहाँ पे देखिए छः दूना बारह ऑक्सीजन यहाँ पे है और यहाँ पे छः ऑक्सीजन यहाँ पे है और छः ऑक्सीजन यहाँ पे है। तो कहीं ना कहीं बैलेंस हो गया हमारा इक्वेशन। तो ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड है और ये आपका पानी है, और जब ये प्रकाश की उपस्थिति में क्रिया करते हैं तो ग्लूकोज का निर्माण होता है और इसी ग्लूकोज को हम कार्बोहाइड्रेट बोले हैं। यहाँ पे देखिए कार्बोहाइड्रेट कहीं लिखे होंगे हम, ये देखिए उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट का निर्माण होता है। और ये जो है कार्बोहाइड्रेट, इसको बोला जाता है ग्लूकोज। क्या बोला जाता है? ग्लूकोज। ये ग्लूकोज है और ये आपका ऑक्सीजन है और ये आपका पानी है। और जो ये ऑक्सीजन पूरा क्रिया करने के बाद मिलता है तो इसी ऑक्सीजन का <clears throat> उपयोग आम आदमी करता है। जो सांस लेने में हम ऑक्सीजन का प्रयोग करते हैं वो यही ऑक्सीजन है। और पानी जो है वो समझ ही रहे हैं, पानी अति आवश्यक है किसी भी प्राणी के लिए जो पृथ्वी पे है। तो हमको पेड़ पौधे से समझिए कितना लाभ हो रहा है। पेड़ पौधे जब कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से क्रिया कर रहे हैं तो उनको कार्बोहाइड्रेट मिल जा रहा है और इसी कार्बोहाइड्रेट का यूज करके पेड़ पौधे ग्रो करते हैं, यानी अपना भरण पोषण करते हैं। कहीं ना कहीं कहने का मतलब यह है। और भरण पोषण करने के बाद वो ऑक्सीजन रिलीज कर देते हैं अपने से, और वो जो ऑक्सीजन रिलीज करते हैं वो हमारे आपके काम में आती है और जो और चीज़ें हैं वहाँ पे काम आती है। और पानी भी रिलीज करते हैं तो पानी भी हमारे काम में आता है। तो पेड़ बहुत ज़रूरी है, इसीलिए बोला गया है कि सेव वाटर सेव लाइफ, यानी पानी बचाओ जीवन बचाओ। तो कोई हवाबाजी नहीं है कि पानी क्यों बचाना चाहिए, हम आपको बता दिए आज। और आप देख करके आपको लग भी गया होगा कि हम क्यों बोलते हैं सेव वाटर सेव लाइफ। तो ये पूरा प्रोसेस जो हो गया इसी को फोटोसिंथेटिक या प्रकाश संश्लेषण बोला जाता है। तो प्रकाश संश्लेषण के बारे में आप समझ गए, मुझे पूरा उम्मीद है। अब देख लेते हैं कि पौधे कैसे कैसे क्या करते हैं, इसमें और क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है ये आप देख लें। आपको जितना चीज़ हम बता दिए यही प्रोसेस पूरा है, इसी को फोटोसिंथेटिक या प्रकाश संश्लेषण बोला जाता है। और पौधे, हर पौधे यह प्रक्रिया करते रहते हैं अपने आप को दुनिया में एग्जिस्ट करने के लिए यानी जीवित करने के लिए यह प्रोसेस करते रहते हैं। और देखिए आदमी के बारे में हम थोड़ा सा बता दे रहे हैं कि जैसे पौधे एक जगह स्टेशनरी रह के अपना भोजन स्वयं बना ले रहे हैं और भोजन के बाद अपना विकास कर रहे हैं यानी जीवित रह रहे हैं, और जीवन के साथ साथ वो हमें भी कुछ न कुछ दे रहे हैं। कुछ न कुछ देने का मतलब बहुत महत्वपूर्ण चीज़ दे रहे हैं। और क्या दे रहे हैं? हमें हवा दे रहे हैं यानी ऑक्सीजन। आप देखे होंगे six eight six O two जो निकला था, और इसके बाद पानी भी दे रहे हैं, यानी समझिए पानी भी, भी हमको पौधा दे रहा है और ऑक्सीजन भी दे रहा है। तो बहुत ज़रूरी है पेड़ पौधे, इसलिए बोला जाता है कि पेड़ लगाइए। हर आदमी कम से कम एक या दो, ज़्यादा तो नहीं लेकिन हर आदमी कम से कम एक या दो एक साल में पेड़ ज़रूर लगाए तो पेड़ों की संख्या भी काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। देखिए पेड़ कैसे बनते हैं और इनका क्या-क्या काम है ये भी आप समझ लें इसी में। बाकी जितना हम आपको बता दिए वो तो प्रकाश संश्लेषण होता है, और इसमें देखें कुछ क्वेश्चन बनते हैं, वो क्वेश्चन भी आप समझ लें। इसमें पहला क्वेश्चन आपका वही बनेगा कि प्रकाश संश्लेषण क्या है, उसके डेफिनेशन पे क्वेश्चन बनेगा, आप समझ गए होंगे। आपको एक बार और बता देते हैं, हालांकि बता दिए हमने लिख करके। पौधे या प्लांट जल, कार्बन डाइऑक्साइड, प्रकाश, क्लोरोफिल की उपस्थिति में क्रिया करके कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं, और कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करने के साथ-साथ वो हमारे लिए पानी और हवा भी पैदा करते हैं, और इसी प्रक्रिया को हम प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। तो अब से यह पहला क्वेश्चन बनता है आपका डेफिनेशन पे, यही डेफिनेशन आपको दे दिया जाएगा कि ये निम्न में से कौन सा कथन प्रकाश संश्लेषण को फॉलो करता है या प्रकाश संश्लेषण से संबंधित है, और आपको चार स्टेटमेंट दे दिया जाएगा। तो ये आपका पहला क्वेश्चन बन जाएगा। इसमें दूसरा क्वेश्चन आपका यह बनेगा कि प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या-क्या आवश्यक है। आपको बताए थे प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है कार्बन डाइऑक्साइड और आपका पानी, पानी के साथ साथ आपका स्वयं प्रकाश भी चाहिए, और प्रकाश जिसे लाइट बोला जाता है, और प्रकाश भी चाहिए, और इसके साथ क्लोरोफिल। क्लोरोफिल हालांकि इसके प्रोसेस में जो पौधे होते हैं उन्हीं को क्लोरोफिल इसके प्रोसेस में ही आ जाता है, तो वो भी चलेगा। क्लोरोफिल भी आप लिख दें, कोई दिक्कत नहीं है, क्लोरोफिल। तो यह चार चीज़ बहुत ज़रूरी है प्रकाश संश्लेषण के लिए। और इसमें आपका तीसरा चीज़ बनता है कि जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है इसमें कौन-कौन सी अभिक्रिया होती है, यानी किस टाइप की अभिक्रिया होती है। तो ये आप समझ लें, इसमें उपचयन, उपचयन या इसको इंग्लिश में बोला जाता है ऑक्सीडेशन, उपचयन और अपचयन, उपचयन और अपचयन या इसको इंग्लिश में रिडक्शन, रिडक्शन उपचयन और अपचयन अभिक्रिया होती है, अभिक्रिया होती है, यानी उपचयन और अपचयन की अभिक्रिया होती है। और इतना जब आप सुनेंगे तो आपके अंदर यह दिमाग, यानी आपके अंदर यह सवाल ज़रूर पैदा होना चाहिए कि किस चीज़ का उपचयन हो रहा है और किस चीज़ का अपचयन हो रहा है। तो देखिए जो ऑक्सीडेशन है, तो ऑक्सीडेशन आप समझिए कि यहाँ पर, यहाँ पर जो <clears throat> हाँ, अभिक्रिया के बाद आपका कार्बन, अभिक्रिया के बाद आपका पानी और ऑक्सीजन बन रहा है। तो उपचयन अपचयन में क्या-क्या अपचयन में आता है, क्या उपचयन में आता है, ये आप समझ लें। हाँ, तो समझ लें, आपको क्या बता रहे थे कि उपचयन अपचयन। तो देखिए यहाँ पे उपचयन जो है आपका, उपचयन पानी का, यानी ये जो आपका अभिक्रिया के बाद पानी और कार्बन डाइऑक्साइड दो चीज़ें थी, तो उपचयन या ऑक्सीडेशन जो बोला जाता है, ये आपका ऑक्सीजन का उपचयन, आपका पानी का जो पानी था, यानी जो अभिक्रिया हमने कराया था, यानी रिएक्शन कराया था कार्बन डाइऑक्साइड और पानी का कराया था, तो जो पानी है उसका ऑक्सीडेशन होता है, यानी पानी का ऑक्सीडेशन होता है क्या निर्माण करने के लिए, ऑक्सीजन का निर्माण करने के लिए। यानी पानी का जब ऑक्सीडेशन होना होगा यानी उपचयन होगा तो ऑक्सीजन का निर्माण करने के लिए। और जो अपचयन बोला जाता है, जिसे रिडक्शन बोला जाता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन होता है, ग्लूको कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन होता है, यानी सी ओ टू का रिडक्स, रिडक्शन होता है। क्या बनाने में, ग्लूकोज बनाने में, C six H twelve O six, या इसी को क्या बोला जाता है, ग्लूकोज। ग्लूकोज। तो किसका उपचयन और किसका अपचयन होता है ये आपसे पूछेगा तो आप समझ जाइए कि पानी का उपचयन हो, उपचयन होता है ऑक्सीजन बनाने के लिए, और जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसका अपचयन होता है, या हिंदी इंग्लिश में इसको रिडक्शन बोलते हैं, ग्लूकोज बनाने में। और इसी ग्लूकोज को हम कार्बोहाइड्रेट बोल रहे थे। कार्बोहाइड्रेट क्यों बोल रहे थे? क्योंकि इसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन तीनों है। देखिए सी मतलब कार्बन, एच मतलब हाइड्रोजन और ओ मतलब ऑक्सीजन, यानी जहाँ भी कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन साथ में दिखे उसको हम कार्बोहाइड्रेट कह सकते हैं। तो यही आपको हम बोले थे, तीन क्वेश्चन इस पर बन गया। और देख लेते हैं क्या क्वेश्चन इस पर बनेगा। तो तीन क्वेश्चन तो पक्का है, ये पूछा गया है जो हमने बता दिया। और इसमें चौथा क्वेश्चन आपसे यह बनेगा कि जब भी अभिक्रिया यानी ये पूरा प्रोसेस होता है तो यह अभिक्रिया में जो क्लोरोफिल के सेंटर में क्या होता है, यानी जो अभिक्रिया होती है उसमें क्लोरोफिल भी आता है, तो क्लोरोफिल क्लोरोफिल के सेंटर, क्लोरोफिल के सेंटर में क्या होता है, क्या होता है? तो क्लोरोफिल के सेंटर में आपका मैग्नीशियम होता है। क्या होता है? मैग्नीशियम के एक परमाणु होती हैं, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम के एक परमाणु होते हैं, के एक परमाणु होते हैं, मैग्नीशियम के एक परमाणु होते हैं। एक क्वेश्चन में पूछा गया है इसलिए हमने बता दिया। और इतना जानने के बाद आपसे चौथा पांचवा यह पूछ सकता है कि क्लोरोफिल की अभिक्रिया जो होती है सन से आने वाली लाइट से जब पौधे प्रकाश संश्लेषण करते हैं तो किस रंग के लाइट में सबसे ज़्यादा प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेटिक होता है और किस रंग के लाइट में सबसे कम होता है, ये आपसे ज़रूर पूछेगा। तो समझिए जो लाल रंग है, यानी लाल रंग, तो लाल रंग के प्रकाश में, तो लाल रंग के प्रकाश में फोटोसिंथेटिक सबसे ज़्यादा होती है, यानी मैक्सिमम होती है। और इसी में उल्टा है, सबसे कम किसमें होती है ये आपसे पूछ देगा। तो सबसे कम किसमें होती है, तो बैगनी रंग में, किसमें? बैगनी। तो बैगनी रंग के प्रकाश में सबसे कम प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेटिक होता है। ये आपसे दो टाइप का क्वेश्चन यहाँ पे बन गया कि फोटोसिंथेटिक जो है, यानी जिसको हिंदी में प्रकाश संश्लेषण बोला जा रहा है, यह किस रंग के प्रकाश में सबसे कम होगा और किस रंग के प्रकाश में सबसे ज़्यादा होगा, इस टाइप का क्वेश्चन। तो यह हो गया। और उपचयन अपचयन भी हो गया, शायद अब अभी तक जितने क्वेश्चन बनेंगे वो पूरा हो गए। और हाँ, इसी के लास्ट में हम आपको बहुत ही अच्छा चीज़ बता रहे हैं, और क्या बता रहे हैं, बस दो मिनट की बात है कि पौधे जीवित कैसे रहते हैं। देखिए, जो पढ़ाई नहीं भी कर रहा है उसके लिए भी जानना बहुत ज़रूरी है कि पौधे जीवित कैसे रहते हैं, यह भी हम आपको बता दें। और यदि अभी नहीं बताएं तो चलिए इसके बारे में हम एक अलग वीडियो बनाएंगे, अभी बताना अच्छा नहीं रहेगा, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए हम अभी इतना रखें। पौधे जीवित कैसे रहते हैं इसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और मुझे पूरा उम्मीद है आपको प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेटिक जिसको बोलते हैं वो क्या होता है, कैसे होता है और इसमें किस किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, ये आपको पूरा बता दिया। हालांकि ये इन्वायरमेंट का टॉपिक है, यानी जिसको पर्यावरण या इन्वायरमेंटल साइंस बोलते हैं, उसका ये क्वेश्चन है। तो चलिए किसी और वीडियो में मिलेंगे, यही वाला वीडियो बनेगा कि पौधे जीवित कैसे रहते हैं। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।